नमस्कार, सबका स्वागत है। आज अंक ज्योतिष में, numerology में हमारी डेट यानी तिथि एक से इकतीस तक यदि है तो उसका क्या महत्व है वो जानेंगे। तो आइए आज डिटेल से जानते हैं एक से इकतीस की तारीख में यदि हमारा जन्म हुआ है तो उस तारीख का क्या महत्व है। चलिए सुनते हैं। आइए आज विस्तार से जन्म की तिथि कैलेंडर के अनुसार एक से इकतीस तारीख तक का विवरण मैं बताने जा रही हूँ। यानी आपका जन्म एक तारीख से इकतीस तारीख में कभी भी हुआ है तो उस तारीख का क्या महत्व है हमारे जीवन में, अगर हम ये समझ लेंगे तो हम उसी तरीके से अपने आप को ढालेंगे और वो एनर्जी से हम ज़िंदगी में बहुत सक्सेसफुल हो सकते हैं। तो हर तारीख का, तिथि का बहुत बड़ा योगदान है हमारे जीवन में। हम जब पैदा हुए हैं तो ईश्वर ने खास हमें उसी दिन क्यों भेजा है, अगर हम ये जानेंगे इन तारीखों के माध्यम से तो हम अपना जो कार्य है इस जीवन का वो बहुत अच्छे से कर पाएंगे। तो आइए मास की प्रथम तारीख यानी पहली तारीख को जिनका जन्म हुआ है वो बहुत ज़्यादा जोश में रहते हैं, स्वच्छंद रहते हैं और उनके अंदर प्लानिंग चलती है और वो बहुत योग्य होते हैं और अपनी भावनाओं को वो प्रकट नहीं करने देते। अपने हर काम को वो बहुत अच्छे से करते हैं और अच्छे से कैसे करें इसकी वो पढ़ाई करते हैं या फिर उसका ज्ञान अर्जित करते रहते हैं। पर वो किसी से चलना नहीं चाहते, वो स्वयं ही अपने आप अपने जीवन की डोर को चलाना चाहते हैं। अब आइए दूसरी तारीख यानी दूसरी तिथि दो। ऐसे जो लोग हैं वो बहुत ही मित्रवत होते हैं, प्रेममय रहने वाले होते हैं, भावना उनकी बहुत अच्छी होती है और कभी-कभी वो चिड़चिड़े से भी हो सकते हैं, पर उन्हें मेल जोल, दोस्ती ये सब पसंद है।
वैसे तो वो लोग भीड़ में रहना पसंद करते हैं, पर कभी-कभी वो उदासीन भी हो जाते हैं और बहुत अच्छे कलाकार होते हैं। तो आइए तीसरी तारीख को देखते हैं। तीन नंबर, यानी ये बाह्यमुखी होते हैं, बहुत ज़्यादा कल्पनाशील होते हैं, मिलनसार भी होते हैं और स्पष्टवादी भी होते हैं। इनको जीवन में सारी खुशियाँ मिलती हैं और ये बहुत ही लोकप्रिय भी होते हैं। बहुत अच्छे फ्रेमवर्क बनाते हैं अपनी लाइफ में, पर उनको पूर्णता वो लागू करें ऐसा अक्सर हो नहीं पाता। थोड़े चंचल होते हैं और बहुत ही ज़्यादा ये दूसरों को परामर्श देना पसंद करते हैं। तो ऐसे लोग अगर सेल्समैन होते हैं या फिर इस अध्यापक हों, तो ऐसे बहुत अच्छे से मेंटर्स हों, ये काम कर सकते हैं, उनको बहुत सफलता मिल सकती है। अब चार तारीख, ये जो जातक हैं इनको बहुत ही काम में मन लगता है और ये बड़े सुव्यवस्थित रहने वाले लोग हैं और इन्हें चुनौतियाँ बहुत अच्छी लगती हैं और ये सबसे प्रेम करते हैं और कुछ भी कर जाते हैं दूसरों के लिए। इनका दिमाग बहुत अच्छा होता है, जिम्मेदार होते हैं, पर अगर ये अपनी जिम्मेदारी ना समझे तो इनका मन भटकता रहता है, दूसरों को देखते रहते हैं। और परिश्रम इनको करना ही करना है। अब ये कभी ऐसा ना सोचें कि भाई मुझे ही काम करना है, इन्हें करना ही करना है और ये उससे सफल भी होते हैं। अब पाँच तारीख, ये तारीख जो है इस पे जन्मे लोग बहुत ही परिवर्तनशील होते हैं, बाह्यमुखी होते हैं, बुद्धि बहुत बुद्धि के स्वामी होते हैं, सुव्यवस्थित होंगे और कम्युनिकेशन इनका बहुत अच्छा होगा, अपनी बात को समझा सकते हैं, व्यापार में ये बहुत अच्छा काम कर सकते हैं और ज्योतिष विद्या में ये लोग बहुत अच्छा काम कर सकते हैं और इनके अंदर कुछ विशेष शक्तियाँ केंद्रभूत होती हैं।
आइए छः तारीख। छः तारीख में जन्मे लोग धनवान ज़रूर होंगे या फिर उनकी लाइफ में अभी धन नहीं है तो आगे ज़रूर मिलेगा। और हमेशा सचेत रहते हैं। मानवतावादी होते हैं, बहुत ज़्यादा देखरेख करना चाहते हैं अपने परिवार की और ज़िम्मेदारी को उठाते हैं। कोमल होते हैं हृदय से और अपनी भावनाओं को ज़रूर ज़रूरत से ज़्यादा छिपा लेते हैं, जिससे कि वो कभी कभी डिप्रेशन में आ जाते हैं, क्योंकि वो लोगों की इतनी परवाह करते हैं कि वो अपनी अभिव्यक्ति खो देते हैं कभी कभी अब आइए सात तारीख में जन्मे लोग, ये बहुत ही संवेदनशील होते हैं, विश्वसनीय होते हैं और इनको जानना, यानी ज्ञान की तरफ़ ये हमेशा बढ़ते ही रहते हैं, उन्हें कुछ ना कुछ जीवन में जानना है। शोध कार्य में ऐसे लोग बहुत अच्छा अपना जीवन व्यतीत करते हैं। तो ये ये मित्रों की गहराई में पहुँचना चाहते हैं, इसीलिए यदि ये लोग रिलीजियस हो जाते हैं जब तो ये प्रभु की गहराई में भी उतरते जाते हैं। और इनका काम का अंदाज़ अलग होता है। थोड़े से आलसी होते हैं, थोड़ा सा आराम करना पसंद करते हैं। अब आइए आठ तारीख के लोग। आठ तारीख में जन्मे लोग यदि व्यापार करें तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि इनके अंदर की जो प्रवृत्तियाँ हैं वो व्यापारिक दृष्टिकोण की होती हैं। और धन और वित्त संबंधित मामले में ये काम करना पसंद करते हैं, बात करना पसंद करते हैं और नए नए तरीके ईजाद करना चाहते हैं कि पैसा कैसे कमाएँ। महत्वाकांक्षी होते हैं पर व्यवहारिक भी होते हैं और परिश्रमी होते हैं। अगर ये परिश्रमी ना हो, ये काम ना करें तो शायद इनको सफलता नहीं मिले। अब आइए नौ तारीख में जन्मे लोग, ये मूलतः मानववादी होते हैं और किसी का फ़ायदा जल्दी नहीं उठाते। बहुत ही सहज होते हैं, परिश्रमी होते हैं और इनके इंट्यूशंस बहुत अच्छे होते हैं, पूर्वानुमान बहुत अच्छा लगा लेते हैं। समझदारी से ये संबंध बनाते हैं और कभी-कभी ये मैनिपुलेटिव भी होते हैं तो उसमें लोग फंस भी सकते हैं।
शैक्षिक रूप से ये काफ़ी पढ़े लिखे होते हैं, कल्पनाशील होते हैं, आदर्शवादी होते हैं और लीड करना चाहते हैं। अब आइए दस तारीख में जन्मे लोग बहुत ही दृढ़ निश्चयी, रचनात्मक होते हैं और काफ़ी कुछ इनका जो है लाइफ में व्यक्तित्व वो एक नंबर की तरह होता है। ये स्वच्छंद होते हैं और बहुत ही महत्वाकांक्षी होते हैं। इसी तरह ग्यारहवीं तारीख में जन्मे लोग दो की, दो नंबर की तरह ही मतलब इनका जो व्यवहार होता है, अंतर्दृष्टि इनकी बहुत अच्छी होती है और पर ये काम बहुत ही शीघ्र करना चाहते हैं, बहुत ही लविंग होते हैं और अच्छे टीचर होते हैं। पर यदि ये थोड़ा भी गलत चले जाएं तो ग्यारह नंबर के लोग शक बहुत कर सकते हैं या फिर इनके एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप हो सकती है। अब आइए बारहवीं तारीख में जन्मे लोग, इनके भी जो मूलतः गुण होंगे वो तीन नंबर की शक्तियों वाले ही होंगे और ये बहुत ही ज़्यादा मनोरंजक प्रकृति के होंगे, कुशल होंगे काम करने में, कल्पनाशील होंगे, क्रियात्मक होंगे। और यदि ये अपने आप को समझ के चलेंगे तो बहुत आगे जाएंगे और इनके पास धन भी होगा। लेकिन यदि ये इस तरह के गुण मिल जाएं जिससे कि चंडाल चौकड़ी बन जाए तो ये सिर्फ अपने बारे में सोचेंगे, कंजूस हो सकते हैं। तेरहवीं तारीख के जो जातक हैं वो बहुत परिश्रमी होते हैं। इनकी आदतें बहुत कुछ चार नंबर वालों की तरह होती हैं। ये चौकसी होते हैं, हटी होते हैं और इन्हें अपने आप में अनुशासन में रहना और दूसरों को भी यही यही चाहते हैं कि वो भी अनुशासन में रहे इनकी तरह। तो कभी-कभी इनके झगड़े भी हो जाते हैं ऐसी परिस्थितियों में। आ, पर कुल मिला के ये बहुत ही प्रतिभाशाली होते हैं और बहुत काम करने वाले होते हैं। अब आइए चौदह तारीख में जन्मे लोग, ये काफ़ी हिम्मती होते हैं और लीक से हटकर अलग इनका व्यक्तित्व होता है, इनका अंतर्ज्ञान होता है। कभी कभी ये दूसरों का भी अनुकरण करते हैं, पर जो बहुत अच्छे होते हैं वो तो अपनी बुद्धि विवेक का पालन करते हैं, पर यदि थोड़ा भी इन्होंने अपने को लूज़ किया तो इनकी आदतें दूसरी तरफ जा सकती हैं, जैसे लिकर है, नशे के आदि, इस तरह भी ये हो सकते हैं। तो अपने आप को हमें देखना होगा कि हमें किस राह पर चलना है। अब आइए पंद्रहवीं तारीख में पैदा हुए लोग, ये बहुत निष्ठावान होंगे, बुद्धिमान भी होंगे, सृजनात्मक भी होंगे और ये अपने घर को देखने वाले होंगे। काफ़ी कुछ इनका व्यक्तित्व छः नंबर की तरह होगा। वैज्ञानिक हो सकते हैं, शोधकर या शोधकर्ता हो सकते हैं। अब आइए सोलहवीं तारीख में जन्मे लोग बहुत ही मस्त रहने वाले और अपने बारे में बहुत सजग रहते हैं और मुश्किल परिस्थितियों में भी बहुत ही आराम से चलने वाले लोग हैं। इनकी एक अपनी विशिष्ट शैली होती है और ये कोई भी बात के तह तक जाना चाहते हैं, इसलिए ये तकनीकी तथा वैज्ञानिक विषयों में बहुत अच्छे निकलते हैं जिसमें शोध करना होता है। अब आइए सत्रहवीं सत्रह तारीख, ये आठ नंबर के व्यक्तियों की तरह ही हैं, पर बहुत यथार्थवादी हैं और विश्वसनीय हैं और बड़ी-बड़ी योजनाओं पर कार्य करने की इनकी योग्यता होती है। इनका जो ध्येय होता है वो दृढ़ निश्चय के साथ काम करना होता है और अगर ये आलस ना करें अपने जीवन में और सही काम करें, सत्कर्म पर चलें, तो ये बहुत ही सक्सेसफुल होंगे। अट्ठारह तारीख में जन्मे लोग नौ अंक के अनुसार इनकी जीवन शैली होगी, पर इसके साथ-साथ इनके अंदर जन कल्याण कार्य क्षेत्र में कार्य करने की इच्छा बहुत रहेगी और करेंगे भी, परोपकार करेंगे, सहिष्णु होंगे, हमदर्द होंगे दूसरे के। और यदि ये आलसी हो गए, दूसरों को नहीं समझेंगे तो खुद ही ये थोड़ा सा आ, अपना जो रौनक है वो खो देंगे। तो इन्हें अपने यही काम करना है, ईश्वर ने इन्हें इसीलिए पैदा किया है इस तारीख को, इन्हें समझना होगा। अब आइए उन्नीसवीं तारीख, तो ये एक नंबर की तरह ही होते हैं, पर बहुत आदर्शवादी होते हैं और बहुत ही महत्वाकांक्षी होते हैं। कभी-कभी तर्क में बहुत ज़्यादा आगे निकल जाते हैं, जिससे इनका नुकसान हो जाता है, क्योंकि ये सर झुकाना नहीं चाहते, तो इनको एक्सेप्टेबल होना चाहिए और ये बहुमुखी प्रतिभा के स्वामी होते हैं। तो अपने अच्छाइयों को हमें देखना है और बुराइयों को छोड़ देना है। अब आइए बीसवीं तारीख में पैदा जो लोग हैं वो बहुत ही स्पष्ट वक्ता होते हैं, मित्रवत होते हैं उन, और उनके साथ लोग आसानी से चलने मुश्किल होता है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा स्पष्टवादी होते हैं, शांत होते हैं और अपने जीवन में आ, वो एक ऐसी सूची बनाते हैं जो वरीयता के हिसाब से चले कि पहले हमको ये काम करना है, दूसरा ये, इस तरह से। यदि वो ऐसा नहीं करेंगे तो वो सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे, चिड़चिड़े रहेंगे और परिवार का सहयोग भी नहीं मिलेगा। तो ऐसे लोगों को बहुत शांत रहना है, खुश रहना है और सबके सहयोग के साथ आगे चलना है। इक्कीसवीं तारीख जो है वो तीन नंबर के हिसाब से कुछ होगी, लेकिन चूंकि इक्कीस है तो बुद्धिमान, सृजनात्मक प्रतिभा और मनोरंजक प्रवृत्ति के ये स्वामी हैं। छोटी छोटी बातों पे हो सकता है ये चिंता करें या चिड़चिड़े हो जाएं, पर ये भाव अगर वो छोड़ दे निराशा का, तो ये बहुत ही सुभाषण के लायक हैं। इनके अंदर ये गुण है कि लोग इनकी ऐसी बातें सुने जिससे वो इम्प्रेस हों और इनका काम करें। बाईस नंबर के जो लोग हैं वो काफ़ी श्रेष्ठ अंक माना जाता है बाईस, तो ये बहुत ज़्यादा ऊंचे जाते हैं, पर इनकी लाइफ में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। इनकी बौद्धिक शक्तियाँ बहुत होती हैं। ये जो लोग होते हैं वो बिल्डर्स, यानी जहाँ पे भी कोई चीज़ बिल्ड होनी है उसके लिए ये पैदा हुए, तो दे आर द बिल्डर्स. वो चाहे तकनीकी रहा हो, चाहे वो राजनैतिक सफ़र हो, चाहे वो धार्मिक हो, किसी भी चीज़ में वो प्रवेश करेंगे, इंजीनियरिंग विभाग में हो, वो ये कुछ ना कुछ बनाएंगे।
और वो ऐसा कुछ क्रिएट करेंगे, ऐसा बनाएँगे जो कि दुनिया के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। क्योंकि इनका ज्ञान और इनकी इंट्यूशंस बहुत अच्छी होती हैं। तो ये आपको समझना चाहिए। यदि आपका ये अंक है तो आप बहुत पॉजिटिव हो जाओ। अब आए तेईसवीं तारीख, यानी ये फिर पाँच नंबर की तरह काम करेंगे, लेकिन ये संवेदनशील, हमदर्द बहुत अच्छे दूसरों के रहेंगे और बुद्धिमान हैं और बहुमुखी प्रतिभा के स्वामी हैं। इनके आगे चुनौतियाँ आएँगी और ये अपनी बुद्धि से उसको सही भी कर लेंगे। अब आइए चौबीसवीं तारीख में जिनका जन्म हुआ है, वो तो वो भी विलक्षण होते हैं, बहुत उत्साहित तो उत्साही होते हैं, उनका जो उद्देश्य है उसकी वो पूर्ति करते हैं। इनकी एक अलग कार्यशैली होती है और जो कि सकारात्मक होती है और ये अपने हर काम में सफल भी होते हैं। काफ़ी ये अंक जो है, ये तारीख काफ़ी सफल तारीख है और ऐसे लोग बड़े ऊँचे पदों पर आसीन होते हैं। तो इनको समझना होगा कि तारीख 24 है तो हमें किस तरह अपने जीवन में चलना है। अब 25वीं तारीख सात नंबर की तरह ही होंगे, पर ये सहज ज्ञान युक्त और थोड़ा इनमें बड़प्पन होता है। पर अगर कोई ठेस पहुँचा दे तो फिर ये इनकी प्रवृत्तियाँ सिकुड़ने लगती हैं और ये मित्र बनाते हैं या फिर तोड़ लेते हैं। तो इनको कोई अगर ठेस पहुंचाएगा तो ये उसी हिसाब से काम करते हैं। छब्बीस तारीख, ये आठ नंबर की तरह ही काम करते हैं, लेकिन थोड़े से हटी होते हैं और कभी-कभी ये दुराग्रही हो सकते हैं, पर अगर इनके उद्देश्य इनको क्लियर हो कि मैं, मुझे इस रास्ते पे चलना है, अच्छे रास्ते पे चलना है, प्रेरणादायक युक्त हो, तो ये बहुत आगे जा सकते हैं और धन कमाने में ये बहुत ही दक्ष होंगे और सक्षम होंगे। अब आइए सत्ताईसवीं तारीख में जन्मे जो जातक हैं, वो देखिए नौ नंबर के हिसाब से होंगे, काफ़ी दृढ़ निश्चयी, विश्वसनीय और परिवर्तन को ये पसंद करते हैं और इन्हें पुरानी बातें नहीं रखनी है अपनी मन में, पर ये थोड़े से जल्दीबाजी कर सकते हैं जिससे थोड़ा नुकसान हो सकता है।
पर ये लीड करना जानते हैं, आगे चलना जानते हैं। मास 28वीं तारीख में सहनशीलता, स्वच्छंदता पसंद करते हैं, हुक्म मानना नहीं पसंद करते। और उनतीसवीं तारीख ग्यारह की तरह शेषकर प्रेरणायुक्त स्वप्नदर्शी होती है। और तीसवीं तारीख फिर तीन तारीख की तरह बुद्धिमान, सृजनात्मक, सहनशील होती है। तो अगर आप अपने इसको सुनते हैं, समझते हैं, जानते हैं और अब आपको जब पता लग गया है कि मेरी ये तारीख है और उसके गुण ये हैं, तो आप उसकी खासा एनर्जी को अपने लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। तो इसी के साथ ही आ, मैं ये समाप्त करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप इसका फ़ायदा पूरा उठाएंगे और अपने जीवन में बहुत सफल और सार्थक होंगे। तो खुश रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।